नमस्कार दोस्तों, आपको पता होगा कि रशिया और China इस समय काफी ज्यादा करीबी दोस्त हैं और जिस प्रकार से रशिया के द्वारा यूक्रेन के अंदर इन्वेजन किया जा रहा है, इसके वजह से रशिया के ऊपर बहुत ज्यादा प्रेशर है, स्पेशली military इक्विपमेंट्स को लेकर। अपने आप में रशिया काफी बड़ा केपेबल देश है military के मामले में, लेकिन आपको समझने की जरूरत है कि जितना ज्यादा दिन ये वॉर खींचता जाएगा उतना प्रेशर रशिया के ऊपर बढ़ता जाएगा। तो अब यहां पर जो लेटेस्ट खबर ये आ रही है कि रशिया ने military और इकोनॉमिक असिस्टेंस मांगा है China से, ऐसा यूएस ऑफिशियल्स का कहना है। तो अगर ये चीज होता है, आप खुद सोच के देखिए, भारत भारत काफी हद तक आज भी डिपेंडेंट है रशिया के ऊपर। आप सोच के देखिए कि रशिया अगर China से military इक्विपमेंट की आवश्यकता करेगा, मांग करेगा, तो भारत के ऊपर कितना बड़ा इंपैक्ट आ सकता है। वही मैं आज आपके साथ चर्चा करने वाला हूं। काफी कुछ जानने को है इस वीडियो में, चलिए आगे बढ़ते हैं। लेकिन उसके पहले ध्यान रखिएगा, कोई भी कोर्स अगर आप परचेस करते हैं study iq पर, आप किसी भी exam की तैयारी कर रहे हो, यूपीएससी, जुडिशरी, बैंकिंग, या फिर अगर आप नॉर्मल स्टॉक मार्केट के बारे में भी सीखना चाहते हैं, simply go to our website, go to our app, और वहां पर आप कोड इस्तेमाल कर सकते हैं अंकित 33, क्योंकि यहां पर आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिलता है। साथ ही साथ आप यहां पर एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो मैं लगातार स्टोरीज में डालता रहता हूं। बाकी अगर हम अभी पर्टिकुलर रिपोर्ट की बात करें, क्योंकि यहां पर अभी अगर आप देखोगे तो वेस्टर्न मीडिया के अंदर कई सारी रिपोर्ट्स आ रही हैं। वहां पर मीडिया में यह चल रहा है कि यूएस ऑफिशियल्स के द्वारा, मतलब जो बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन के ऑफिशियल्स हैं, उन्होंने यहां पर मीडिया में यह बताया है कि रशिया ने China से military इक्विपमेंट की मांग की है, कुछ इकोनॉमिक असिस्टेंस की मांग की है। चलो इकोनॉमिक असिस्टेंस समझ में आता है, लेकिन military इक्विपमेंट की मांग करना अपने आप में काफी, काफी बड़ी बात हो जाती है। और यूएस ऑफिशियल्स बेसिकली ये कह रहे थे कि 20 दिन के वॉर के बाद, करीब करीब आप समझिए चौबीस, 24 फरवरी से ये पूरा वॉर स्टार्ट हुआ था, तो करीब 20 डेज के बाद आप कह सकते हैं कि जो रशिया की स्पेशल military ऑपरेशंस हैं वो लगातार वेपन्स की अब धीरे-धीरे मांग करती जा रही है, वेपन्स वो लूज करते जा रहे हैं। और इनफैक्ट मैं आपको बताऊं तो आपको याद होगा, जो रशिया और यूक्रेन का बॉर्डर है वहां पर यूएस की जो इंटेलिजेंस एजेंसी है वो लगातार कह रही थी कि बॉर्डर पर बहुत सारे जो, जो ट्रूप्स हैं वो, वो रशिया एकत्रित करते जा रहा है। तो पहले शायद उतना सभी को समझ नहीं आ रहा था, ऐसा लग रहा था कि रशिया अटैक नहीं करेगा, लेकिन फाइनली अटैक कर लिया। तो यूएस का जो इंटेलिजेंस है वो काफी स्पॉट था इस चीज को लेकर, और इसीलिए ये भी काफी एविडेंट आप कह सकते हो कि अगर वॉशिंगटन के द्वारा ये चीज बोला जा रहा है कि पुतिन यहां पर मांग कर रहे हैं, मांग कर रहे हैं इक्विपमेंट्स की, तो जाहिर सी बात है कौन से इक्विपमेंट की मांग कर रहे हैं, किस प्रकार के हार्डवेयर यहां पर चाहिए, वो सब कुछ कहीं ना कहीं वॉशिंगटन को इसके बारे में पता होगा। तो अब क्वेश्चन यह है कि चलो वो, वो लोग मांग कर रहे हैं तो भारत के लिए क्या कंसर्न है। देखिए जो भी कुछ हो रहा है इस समय, वो इस समय प्रेजेंट सरकार के लिए, भारत के लिए काफी बड़ा कंसर्न हो सकता है, क्योंकि भारत अभी भी बड़ी मात्रा में जो military इक्विपमेंट्स हैं, सप्लाईज हैं, वो हम रशियन ओरिजिन इक्विपमेंट्स के ऊपर डिपेंडेंट हैं। और तीनों सेना में आप ले लीजिए, चाहे चाहे एयरफोर्स हो, आर्मी हो या फिर नौसेना हो, सभी के अगर आप देखोगे तो वो लोग डिपेंडेंट है। जैसे कि फॉर एग्जांपल रशिया का जो टी नाइनटी टैंक्स हो गया, Sukhoi M K third M K I thirty fighter jets हो गए। इनफैक्ट इसके अलावा जो I N S Vikramaditya aircraft carrier है उसके मेंटेनेंस के लिए भी हमें जो भी कुछ चाहिए सब कुछ आप कह सकते हो उसके जो ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर हैं वो मॉस्को बेस्ड हैं, तो हमें वहां पर वहां से चीजों की आवश्यकता पड़ेगी। और प्रेजेंट में भारत के लिए सबसे बड़ी चिंता की बात यह है कि जो सप्लाई चेन है वो कहीं ना कहीं टूट सकता है। एक दो कारण है, देखो, एक पहला तो यह है कि वेस्टर्न कंट्रीज के द्वारा सैंक्शंस लगाया गया है तो हमारे लिए मुश्किल हो जाएगा एक तो सप्लाई लेना वहां से रशिया से। दूसरा मुश्किल की बात यह है कि जो रशिया है, जो मॉस्को है, वो अपना हार्डवेयर डाइवर्ट करेगा यूक्रेन में। जाहिर सी बात है ना, रशिया तो ये कहेगा कि अभी तो हमारा वॉर चल रहा है तो हम भारत को किस तरह से सप्लाई कर सकते हैं, सबसे पहले तो उनको खुद की आवश्यकता पूरी करनी होगी। तो ये दो मेन कंसर्न है जिसकी वजह से भारत भी थोड़ा सा चिंतित हो रहा है कि कल के डेट में अगर उसके पास सप्लाई नहीं आती है तो वो क्या करेगा। तो प्रॉब्लम जो है अगर आप देखोगे ना तो वो डे बाय डे इंक्रीज होता जा रहा है, क्योंकि एक तरफ यूक्रेन अगर आप देखो वहां पर अपने आप में ही नेशनलिज्म है, वो लोग हार नहीं मानने वाले हैं, और रशिया अगर आप देखिए अभी तक चीजों को कैप्चर नहीं कर पाया है और दूर दूर तक जो कंप्लीट विक्ट्री होती है वो नहीं दिख रही है। मतलब कि रशिया जो सोचा होगा कि वो कंप्लीट विक्ट्री पालेगा वो नहीं हो पाएगा। अगर एरिया को कैप्चर कर भी लेता है उसके बाद भी तो रेसिस्टेंस झेलना पड़ेगा ना, वहां पर जो लोग रह रहे हैं यूक्रेन के अंदर वो तो डे बाय डे रेसिस्टेंस करते रहेंगे। तो लगातार रशिया को इक्विपमेंट्स की आवश्यकता पड़ेगी, जिसकी वजह से भारत में यहां पर कहीं ना कहीं शॉर्टेज हो सकता है। और जो मॉस्को का प्रॉब्लम है वो कंपाउंड होता जा रहा है। इसका एक कारण ये भी मैं आपको बताता हूं, क्योंकि लगातार वेस्टर्न कंट्रीज के द्वारा अगर आप देखो देखोगे तो वो लोग हाई टेक जो आर्म्स हैं वो यूक्रेन को सप्लाई कर रहे हैं। अब उसको डिफेंड करने के लिए रशिया को अगेन बड़ी मात्रा में इक्विपमेंट की आवश्यकता है। आई होप कि आप चीजों को रिलेट कर पा रहे होंगे। तो डिस्पाइट आप कह सकते हैं कि जो रशिया है इस समय वो एविडेंट है कि यूक्रेन के ऊपर पूरी तरह से वो अपना डोमिनेंस नहीं बैठा पाए। इनफैक्ट एयर डोमिनेंस की भी बात करेंगे तो यूक्रेन सही से चीजों को, जो रशिया है वो यूक्रेन के ऊपर अपना दबदबा नहीं बना पाया। इसका एक और कारण ये भी है कि टर्की का जो बायरख्तर टू टीबी टू जो ड्रोन है उसका इस्तेमाल किया जा रहा है यूक्रेन के द्वारा, और वो जो ड्रोन है वो काफी प्रॉब्लमेटिक हो, हो, हो गया है रशिया के लिए, तो उससे भी रशिया को काफी लॉस हो रहा है, ये आपको समझने की आवश्यकता है। और कई सारे जो एक्सपीरियंस्ड जो एनालिस्ट हैं उनका ये कहना है कि उनका वो रिमाइंड करा रहे हैं कि किस तरह से 1979 में रशिया अफगानिस्तान में गया था और वहां पर भी उसको हार झेलना पड़ा था। आपने देखा ही होगा 10 साल के बाद रशिया को वापस लौटना पड़ा, क्योंकि उस समय क्या था, अगेन यूएस के द्वारा रेसिस्टेंस किया गया था, यूएस और पाकिस्तान मिलकर वहां पर कई सारे जो जो सप्लाईज हैं उसको कर रहे थे, तो ये काफी बड़ा प्रॉब्लम हो रहा था। और वही सेम चीज कहीं ना कहीं ऐसा दिख रहा है कि क्या रशिया को वो देखना पड़ेगा। इसके अलावा जहां तक भारत के न्यूट्रल पोजीशन की बात है, इंडिया की जो न्यूट्रल पोजीशन है, तो कोल्ड वॉर के समय जो इंडियन डिप्लोमेसी थी वो आज भी कहीं ना कहीं सपोर्ट कर रही है कि हमें ये जो वॉर चल रहा है उसमें रशिया को सपोर्ट करना चाहिए। लेकिन आप कह सकते हैं it is only a matter of time कि जब न्यू दिल्ली के ऊपर भी, मतलब भारत के ऊपर भी प्रेशर आएगा ना अल्टीमेटली, जो क्वाड पार्टनर्स हो गए, बाकी के जो वेस्टर्न कंट्रीज हो गए, जो अलाइज हैं इस समय भारत के साथ, वो लोग प्रेशर करेंगे लगातार कि अब कहीं ना कहीं जो न्यूट्रल पोजीशन है उसको छोड़कर हमें यूक्रेन का पूरा तरह से साथ देना चाहिए, वेस्टर्न का साथ देना चाहिए। उस समय भारत क्या करेगा? इसके अलावा यहां पर क्वेश्चन यह भी है कि अभी तो हम क्या है कि अपने स्टैंड को समझा पा रहे हैं यूरोप के, सिर्फ फ्रांस, यूरोप में आप देखोगे तो फ्रांस के साथ ही हमारा रिलेशन काफी अच्छा है, तो उनको हम समझा पा रहे हैं कि हमें हमारा जो पोजीशन है उसको उसके नजरिए से देखने की आवश्यकता है। लेकिन बाकी के जो देश हैं उसको हम कैसे समझा पाएंगे? ऑल्दो अगर आप देखिए तो बाकी के यूरोपियन देशों ने सपोर्ट नहीं किया था भारत को। जब China की आर्मी ने ट्रांसग्रेस किया था लद्दाख के अंदर 2020 में, तो क्या यूके ने, जर्मनी ने, किसी ने, सबने यहां पर साइलेंस कर लिया था, एक प्रकार से चुप्पी बांध ली थी और चाइनीज आर्मी के ट्रांसग्रेशन के ऊपर कुछ भी नहीं बोला था। तो भारत को ये दोनों चीजें कहीं ना कहीं बैलेंस करके चलनी होगी। जहां तक आत्मनिर्भर भारत की बात है तो देखिए कोशिश कर रहे हैं इस समय प्रेजेंट सरकार कहीं ना कहीं पुश कर रही है आत्मनिर्भर भारत एजेंडे को, लेकिन इसको ग्राउंड पर आते आते अभी बहुत समय लग सकता है। और समय लगने के बाद भी आप यूं समझिए कि जो military ब्यूरोक्रेसी है देश के अंदर, पीएसयू हो गई, रिसर्च एंड डेवलपमेंट हो गया, वहां पर कोई हर्डल्स नहीं आएगा, तब जाकर हम कुछ 4-5 साल 10 साल के बाद कुछ हद तक आत्मनिर्भर बन पाएंगे डिफेंस के मामले में, लेकिन अभी भी उसको आने में समय लगेगा। तो फाइनली कंक्लूजन में हम क्या कह सकते हैं? देखिए कंक्लूजन यहां पर यही है कि इस समय पूरे विश्व में अगर आप देखोगे तो अलग-अलग चीजें हो रही हैं। एक तरफ आपने सुना होगा कल जो है ईरान ने यहां पर कुछ मिसाइल फायर कर दिया इराक के अंदर, और इराक के अंदर कहां पे किया, यूएस की जो काउंसलेट है, उनकी जो एसेट्स हैं उनके ऊपर फायर करना स्टार्ट कर दिया। आपको पता होगा कुछ समय पहले यमन ने यहां पर कुछ ड्रोन के मा-, के माध्यम से हमला किया था अबू धाबी के अंदर। इसके अलावा इस समय China जो है वो काफी ज्यादा प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है ताइवान को लेकर, और रशिया यहां पर जो यूक्रेनियंस हैं उनको अंडर एस्टिमेट कर रहा है। तो डे बाय डे क्या है, जो अनसर्टेनिटीज है वो बढ़ती जा रही हैं और भारत को कहीं ना कहीं इसका हल निकालने की आवश्यकता है। अब देखते हैं सरकार इसको लेकर किस तरह से आगे बढ़ती है, बट I hope कि आप समझ पा रहे होंगे कि रशिया ने जो मदद मांगी है China से, उसका भारत के ऊपर क्या इंपैक्ट है वो आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। जाने से पहले एक बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, देखिए यहां पर यूरोप वगैरह की बात कर रहे हैं, अलग-अलग देशों की, क्या बता सकते हो एक डिफेंसिव लाइन है जिसको बोला जाता है मैगिनॉट लाइन, ठीक है, मैगनॉट लाइन एक डिफेंसिव लाइन है जिसको 1930 में कंस्ट्रक्ट किया गया था, एक प्रकार से दो देश की बाउंड्री आप कह सकते हो। तो कौन से दो देश के बीच में आपको ये मिलेगा मैगनॉट लाइन? इसका राइट आंसर आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। बाकी अगर आपको पीडीएफ वगैरह चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग-अलग सोशल मीडिया पर भी आप जुड़ पाएंगे। और जैसा मैंने बताया कोई भी कोर्स आप परचेज करते हैं use this code. I hope कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.